अस्सलामुअलैकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे नॉवेल Bin Roye Ansoo episode number six. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का नॉवेल। वो समन की बात पर खुलकर हंसी थी। तुम मेरी सोच से भी ज़्यादा जज्बाती हो। अरे अहमक, अगर कुछ ना कुछ सोचना बहुत ही ज़रूरी है तो बजाय इन बेसरोपा बातों के उसके बारे में सोच लिया करो जो हम लोगों की ज़िंदगी में आकर हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ बिखेर देगा। समन का मूड एकदम ही बदल गया था। वो अब चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कुराहट लिए शायद उसी के बारे में सोचने लगी थी। अम्मा ने तो नाम भी सोच लिया है, अगर लड़का हुआ तो माज और लड़की हुई तो माहम। वैसे तुम्हें किसका इंतज़ार है, माज का या माहम का? मैं दुआ मांगती हूँ कि अल्लाह मुझे बेटा दे, बिल्कुल इर्तिज़ा जैसा। उसकी शक्ल सूरत, आदतें सब उनके जैसी हों। फिर इर्तिज़ा भाई ये दुआ मांगते होंगे कि बेटी हो, और बिल्कुल समन जैसी खूबसूरत, उसी के जैसी अच्छी और मोहब्बत करने वाली। उसने जवाब में फ़ौरन बड़ी बेसाख्तगी से कहा था, हाँ वाकई वो यही कहते हैं। हैरत हो रही है मुझे तुम्हारे दुरुस्त अंदाजे पर। वैसे इन सब बातों के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा था कि उसे अपनी माँ की तरह बचपन ही से संजीदा नहीं होना चाहिए, बल्कि खाला की तरह शोख़ शरीर होना चाहिए। अब तो तुम ऐसी नहीं हो। बचपन में तुम कितनी शरीर और बातूनी थी सबा। मुझे अभी भी याद है, मैं जब कभी तुम लोगों के पास कराची आती तो तुम्हें इतना ज़्यादा और मुसलसल बोलता देखकर मुझे किस कदर हैरत होती थी। इर्तिज़ा कहते हैं तुम्हारे घर में सारी रौनक सबा की वजह से थी। उसकी शरारतें इतनी मासूमाना और प्यारी होती थी कि उसकी किसी भी हरकत पर गुस्सा आता ही नहीं था। ज़िंदगी का जो दौर वो उसे याद दिलाना चाह रही थी, उसे वो याद करना नहीं चाहती थी, इसलिए इस बात पर कोई तबसरा किए बगैर वो मुस्कुराते हुए बोली, बस तो फिर मैं ये दुआ मांगना शुरू कर देती हूँ कि प्यारे अल्लाह मियाँ, आप इर्तिज़ा भाई और समन में से जिसकी भी चाहें दुआ कबूल कर लें, इसलिए कि मेरा भांजा हुआ तो वो इर्तिज़ा भाई जैसा होगा और भांजी हुई तो समन जैसी। हाँ ये दुआ ठीक रहेगी, समन ने भी हंसते हुए जवाब दिया। कुछ देर बाद जब वो सफाई के उस काम से फारिग हो चुकी तो समन से बोली, जब अपने घर की सफाइयाँ तुम खुद करती हो तो फिर खाना तो लाजमी खुद ही पकाती होगी। मुझे बताओ क्या पकाना है? तुम्हारे जैसा मज़े का तो नहीं पका सकूँगी, लेकिन यकीन करो मैंने बहुत सी चीज़ें ममा और अम्मा से अच्छी पकानी सीख ली है। अच्छी खासी कुकिंग करना आ गई है मुझे।
मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बुलाया था कि मुझे एक नौकरानी की ज़रूरत थी, उसने मुंह बनाकर कहा था। तुमने तो इसलिए नहीं बुलाया, लेकिन अम्मा ने मुझे यहाँ इसीलिए भेजा है, तुम्हारी खिदमत करने के लिए। अभी तो मैं तुम्हें वो सब चीज़ें बना बना कर खिलाऊंगी, बल्कि ठुसवाऊंगी, जो अम्मा ने तुम्हें खिलाने के लिए मुझे ख़ास ताकीदें की थी। उसका अंदाज़ डराने वाला था। और तुम्हें ये तो पता ही नहीं कि वो चीज़ें क्या हैं। उनमें से अक्सर चीज़ें देसी घी में तैयार की जाती हैं। उसने उसे मज़ीद डराया। खुदा के लिए सबा, इतनी डरावनी बातें मत करो। मैं तो खाने में कॉर्न ऑयल भी इतना थोड़ा सा डालती हूँ। देसी घी के बारे में तो मैं सोच भी नहीं सकती। ये बहस तुम अम्मा से करना। मुझे तो जो काम करने को कहा गया है मैं वही करूँगी, बाकी तुम जानो और अम्मा। वो उसे डरा कर किचन में चली गई थी। रात का खाना खाने के बाद आइसक्रीम का प्रोग्राम बन गया था। वो गाड़ी की चाबी उठाकर ले आया तो वो दोनों भी उसके पीछे पीछे पोर्च में आ गई। वो समन से एक कदम पीछे थी। समन को गाड़ी की अगली सीट का दरवाज़ा खोलते हुए उसने बड़ी हसरत से देखा। कितना मालिकाना अंदाज था उसका, और क्यों ना होता, उसे हक था उस जगह बैठने का, और ये हक उस गाड़ी के मालिक ने उसे दिया था। अपनी लम्हा भर की इस सोच पर वो शर्मिंदा हो गई। खुद को मलामत करते हुए वो पीछे की तरफ का दरवाज़ा खोलकर गाड़ी में बैठ गई। सारी दुनिया के बच्चे आइसक्रीम के शौकीन होते हैं, लेकिन सबा तो आइसक्रीम की दीवानी थी। कुछ मत दो, इसे आइसक्रीम खिलाए जाओ बस। मेरी पॉकेट मनी का बड़ा हिस्सा इसकी आइसक्रीम्स की नज़र हो जाया करता था। आइसक्रीम खाते हुए इर्तिज़ा ने समन से कहा, कितना अच्छा वक्त आप लोगों ने साथ गुजारा है, आप, सबा और ज़फ़र भाई। अफसोस मैंने वो खूबसूरत वक्त मिस कर दिया। इतना अच्छा लगता है मुझे आप तीनों अपने एक साथ बिताए बचपन की बातें बताते हैं जब। समन के लहजे में बड़ी हसरत थी। तुम होती भी तो अलग थलग बैठकर नखरे ही दिखाया करती। क्यों सबा, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? इर्तिज़ा उसे सता रहा था। वो अपनी आइसक्रीम ख़त्म कर चुकी थी। सबा, और आइसक्रीम मंगवाऊँ तुम्हारे लिए? इर्तिज़ा के पूछने पर उसने नफ़ी में सर हिला दिया। कल रज़ा के यहाँ डिनर पर जाना है, याद है ना तुम्हें? वापसी में गाड़ी स्टार्ट करते हुए इर्तिज़ा ने समन से कहा। हाँ याद है, उसे जवाब देकर वो सबा से मुखातिब हुई।
इर्तज़ा के दोस्त हैं रज़ा भाई, हमारी शादी पर भी आए थे। हो सकता है तुमने उन्हें देखा हो। उनकी मिसेस उनसे भी ज़्यादा बाअखलाक और मिलनसार हैं। तुम उनसे मिलोगी तो तुम्हें भी वो दोनों बहुत पसंद आएंगे। उसे इर्तज़ा के किसी दोस्त और उनकी बेगम के किस्से में क्या दिलचस्पी हो सकती थी। समन की बातों पर महज उसने सर हिला दिया। कल सबा हम लोगों के साथ जाएगी तो मिल लेगी उन दोनों से। इर्तज़ा ने कहा तो समन से था, लेकिन समन के कुछ कहने से पहले ही वो फ़ौरन बोली, आप दोनों जाइएगा, मुझे ऐसे बिन बुलाए साथ लटक कर जाने का कोई शौक़ नहीं है। मैं आराम से घर पर कोई शानदार सी मूवी देखूंगी, कॉफ़ी पीऊँगी और ड्राई फ्रूट्स खाऊंगी। बिन बुलाए क्यों? रज़ा भाई ने ख़ास तौर पर तुम्हारा नाम लेकर तुम्हें इनवाइट किया है। इर्तज़ा ने बैक व्यू मिरर में उसे देखते हुए कहा। आज सुबह ऑफिस में मेरी उससे फ़ोन पर बात हुई थी। मैंने उसे बताया था कि सबा आई हुई है और और उन्होंने कहा कि इतनी मशहूर और मारूफ शख्सियत को आप ज़रूर उनके घर ले आएँ। उसके तमस्खराना अंदाज़ पर इर्तज़ा और समन दोनों हंस पड़े। देखा कैसे कैंची की तरह ज़ुबान चलती है इसकी, इर्तज़ा ने हंसते हुए समन से कहा। मगर अगले रोज़ समन इर्तज़ा भी उसे साथ ले जाने पर बज़िद हो गए। उन दोनों के इसरार पर उसे उठना पड़ा। ज़बरदस्ती जा रही थी, इसलिए तैयार भी बेदिली से हुई थी। समन अलबत्ता खूब अच्छी तरह तैयार हुई थी। रज़ा और मिसेस रज़ा दोनों उससे बड़ी गर्मजोशी से मिले थे। समन ने तुम्हारी कम तारीफ़ें की थी, तुम उन तारीफ़ों से ज़्यादा खूबसूरत हो, फ़ायज़ा रज़ा ने मुस्कुराते हुए उससे कहा। फ़ायज़ा के कमेंट्स उन लोगों से कुछ फासले पर खड़े एक और शख्स ने भी सुन लिए थे। बेसाख्ता गर्दन मोड़कर उसने पहले फ़ायज़ा को और फिर उस लड़की को देखा। वो फ़ायज़ा के बुलंद आवाज़ में दिए जाने वाले उन कमेंट्स पर अच्छी खासी शर्मिंदा हो गई थी। उस वक्त सबा, समन और फ़ायज़ा एक साथ खड़ी हुई थी। इर्तज़ा उन दोनों को फ़ायज़ा के साथ छोड़कर अपने दोस्तों में जा बैठा था। अस्सलाम वालेकुम भाभी, कैसी हैं आप? वो चलता हुआ उन लोगों के पास आकर रुक गया था। उसकी मुखातिब समन थी। यकीनन वो लोग एक दूसरे को पहले से जानते थे। समन ने उसके सलाम का बड़े पुरतपाक अंदाज में जवाब दिया था। मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ आमिर, आप कैसे हैं? आपस में रस्मी किस्म के जुमलों के तबादले के बाद समन को उसका तारुफ़ करवाने का ख़याल आया था। ये सबा है मेरी छोटी बहन, कराची से आई है यहाँ पर हम लोगों से मिलने के लिए। आमिर ने मुस्कुराते हुए हेलो कहा। उसने भी जवाबन रस्मी से अंदाज में मुस्कुराते हुए हेलो कह दिया था।
सिर्फ समन की बहन नहीं है बल्कि इर्तज़ा भाई की फर्स्ट कज़िन भी है। फ़ायज़ा ने उसकी मालूमात में मज़ीद इजाफ़ा किया। और सबा, ये आमिर है, मेरा खालाज़ाद भाई। फ़ायज़ा उससे बोली। उस रस्मी से तारुफ़ के बाद वो वहाँ से चला गया। फ़ायज़ा अपनी बाकी मेहमानों से मिलने चली गई तो समन उसे वहाँ पर मौजूद अपने बाकी जानने वालों से मुतारिफ़ करवाने लगी। मुझे उम्मीद है कि तुम्हें हम लोगों से मिलकर अच्छा लगा होगा। वापसी में उन लोगों को खुदा हाफिज़ कहते हुए फ़ायज़ा ने उससे कहा था, मुझे आप लोगों से मिलकर वाकई बहुत खुशी हुई है। अब की बार उसने रस्मन नहीं बल्कि दिल से ये बात कही थी। यहाँ पर वो बेदिली से आई थी, लेकिन रज़ा और फ़ायज़ा का पुरखुलूस अंदाज़ उसे अच्छा लगा था। सबा, तुम बोर तो नहीं हुई? गाड़ी में ड्राइव करते हुए इर्तज़ा ने उससे पूछा। बोर तो नहीं हुई, लेकिन आप समन साहिबा की खुश अखलाकी और मुरव्वत भगाड़ने वाली आदतों को थोड़ा कम करवाएं। खुदा जाने कौन सी मिसेस थी, मुझे नाम याद नहीं आ रहा। इतना पोज कर करके अपने ऑस्ट्रेलिया जाने का जिक्र कर रही थी और ये सुकून और ख़ामोशी से उनका इतराया हुआ अंदाज़ देख रही थी। इससे ये नहीं हुआ कि उन्हें बताती कि मैंने अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा वहीं गुजारा है। इर्तज़ा उसके शिकायती अंदाज़ पर कहकहा लगाकर हंस दिया। उससे क्या फ़र्क पड़ता अगर मैं उन्हें ये बता देती, ओछे लोग करते हैं इस तरह शो ऑफ। समन ने मुदब्बराना अंदाज में कहा। इर्तज़ा दोनों बहनों की बहस व तकरार से महसूस होता खामोशी से ड्राइव कर रहा था। घर आकर जब वो लोग गाड़ी से उतरे तो लाउंज की तरफ कदम बढ़ाते हुए इर्तज़ा उससे बोला, सबा, मुझे समन की सबसे प्यारी आदत ही यही लगती है, उसकी सादगी। आप बहुत कुछ हों और फिर भी इतने सादा हों, ऐसे लोग बहुत अच्छे होते हैं। कितनी खूबसूरत है उसकी ये बेनियाजी और सादगी, मुझे ये बेहद अजीज़ है। इर्तज़ा ने एक मोहब्बत भरी निगाह समन पर डालकर कहा। समन के चेहरे पर फ़ख्रिया मुस्कुराहट बिखर गई। वो उन दोनों को शब्बा खैर कहकर अपने कमरे में आकर लेटी तो उसे नींद नहीं आई। उसे यहाँ आए एक हफ्ता हो गया था। इस दौरान उसने समन का बिल्कुल इसी तरह ख्याल रखा था जैसा अम्मा ने उसे हिदायतें देकर भेजा था। वो उसे मुख्तलिफ़ चीज़ें पका पका कर खिलाती और समन हज़ार नखरे दिखाकर उन्हें खाती। उस रोज़ इर्तज़ा के ऑफिस से आने के बाद वो तीनों साथ बैठकर शाम की चाय पी रहे थे जब इर्तज़ा समन को बताने लगा, आज आमिर का फ़ोन आया था, अपने घर पर इनवाइट किया है उसने। डिनर, और वो भी आमिर कंजूस। खैरियत तो है, आपने पूछा नहीं ये डिनर किस खुशी में दिया जा रहा है? समन इस इतलाह पर अच्छी खासी हैरान हो रही थी।
मैंने भी बिल्कुल इसी तरह उससे हैरत का इजहार किया था। कह रहा था, तुम लोगों ने बला वजह मुझे बदनाम कर रखा है। खुद पर लगे इस कंजूस के इल्ज़ाम से निजात हासिल करने के लिए ही डिनर दे रहा हूँ। इर्तिज़ा ने मुस्कुराते हुए आमिर से होने वाली गुफ्तगू के बारे में बताया। वैसे डिनर की वजह कोई ख़ास नहीं है, बस करीबी दोस्तों को इनवाइट किया है उसने। यहाँ सब मिलने वालों में आमिर की कंजूसी मशहूर थी। रज़ा भाई तो उसे उसके मुंह पर कंजूस के लक़ब से नवाजते हैं, मगर वो मजाल है जो कोई असर ले इस बात का। आज तक कभी उसने बाकायदगी से अपने घर पर किसी को खाने पर इनवाइट नहीं किया। ऐसे ही कोई चला जाए तो बड़ी अच्छी तरह खातिर तवाज़ा करता है। इर्तिज़ा की बात सुनने के बाद समन उसे उस गुफ्तगू के पस मंज़र से आगाह करने लगी। वो चाय के सिप लेते हुए उसकी बातें सुन रही थी। फिर आप लोग मुझसे चलने के लिए इसरार करते हैं, इसलिए मैं अभी से बता रही हूँ कि मैं आप लोगों के साथ नहीं जाऊँगी। उसने हफ्से मातक़द्दुम के तौर पर पहले ही दो टोक अंदाज में उन दोनों को अपने इनकार से आगाह किया। इर्तिज़ा ने उसका मूड देखकर चलने पर इसरार नहीं किया था, लेकिन समन ने अगले रोज़ उसे साथ ले जाने की बहुत कोशिश की थी। उसे यकीनन इस बात की फ़िक्र थी कि सबा घर पर अकेली बोर होगी। बहुत से बहुत आप लोग ढाई तीन घंटों में वापस आ जाएंगे, इससे ज़्यादा देर तो लगती नहीं है, और इतनी थोड़ी सी देर में मुझे बोर होने का ज़रा भी टाइम नहीं मिलेगा। उसने उसे मुतमईन करने की कोशिश की थी। उन दोनों की वापसी उसकी तवक्को से भी जल्दी हो गई। इतनी जल्दी आ गए? अभी तो मैंने बोर होना और इंतज़ार करना शुरू भी नहीं किया था। समन उसे घूरते हुए सामने वाले सोफे पर बैठ गई। आप ही की वजह से जल्दी आए हैं, हालांकि अभी उठने का दिल नहीं चाह रहा था। इतना मज़ा आ रहा था बातों में। रज़ा भाई इतने मज़े मज़े के किस्से सुना रहे थे, चलती तो तुम भी इंजॉय करती। इर्तिज़ा भी समन के बराबर में बैठ गया। आमिर ने भी तुम्हारा पूछा था। समन की इस बात पर उसे बेसाख्ता हंसी आ गई। उन्होंने पूछा होगा कि सबा क्यों नहीं आई, उसके एजाज़ में तो मैंने ये डिनर दिया था। उसका अंदाज़ मजाक उड़ाने वाला था। तुम्हारे सुरखाब के पर नहीं लगे जो वो ख़ास तौर पर तुम्हें पूछता। ये कहो कि हमारे सब जानने वाले बहुत मेहमान नवाज और बाअखलाक लोग हैं, इसीलिए तुम जैसी सड़ियल लड़की को अहमियत देते हैं। जैसे ही हम लोग अंदर दाखिल हुए, सलाम दुआ के बाद आमिर ने अगली बात यही कही थी कि भाभी, मैंने इर्तिज़ा से कहा था कि आप सब लोग आइएगा, यकीनन सब लोगों से मुराद तुम थी। ख्वामख्वाह मुझे झूठ बोलना पड़ा। सच्ची बात तो बता नहीं सकती थी कि मेरी बहन साहिबा ख़ुद को बड़ी ऊंची शख्सियत समझती हैं। समन उसके इस्तेहज़ाइया अंदाज़ पर चिढ़ गई।
अच्छी लग रही हो दोनों बहनें लड़ते हुए। इर्तज़ा टीवी ऑफ करके उन दोनों को देखने लगा। देखा समन, इन्हें कितनी तमन्ना है हम दोनों को लड़ते हुए देखने की। तुम्हारी हरकतें यही रही तो बहुत जल्दी ये तमन्ना पूरी भी हो जाएगी। समन गुस्से से कहते हुए वहाँ से उठ गई। उसका ये गुस्सा कितनी देर का होगा ये वो जानती थी, इसलिए इत्मीनान से सोने के लिए कमरे में आ गई। उस रोज़ जब आमिर उनके घर चला आया तो ख़ुद ब खुद उसके घर होने वाली दावत एक मर्तबा फिर मौज़ू गुफ्तगू बन गई। मैं यहाँ से गुज़र रहा था, सोचा आप लोगों से मिल लूँ। उसके आने से पहले वो तीनों लॉन में बैठकर बातें कर रहे थे। इर्तज़ा ने उसे वहीं पर बिठा लिया। बहुत अच्छा सोचा आपने आमिर, और अब खाना आप हम लोगों के साथ खाकर जाइएगा। कुछ देर बाद समन ने अंदर आकर खानसामा से खाना लगाने के लिए कहा। अगर आपको सब्जियां पसंद नहीं भी हैं तब भी सबा के हाथ की बनी ये डिश ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसने मुझे इसकी रेसिपी नहीं बताई, पता नहीं किस तरह ये चीज़ और सब्जियां मिक्स करके इतने मज़े की डिश तैयार करती है। खाने की मेज़ पर समन की ये तारीफ़ तो उसे जहर ही लगी थी। मज़ीद गुस्सा उस वक्त आया जब आमिर ने शामी कबाबों की डिश की तरफ बढ़ाया हुआ हाथ पीछे हटाकर सब्ज़ी का बाउल अपने सामने कर लिया। उसने बराह रास्त उसे मुखातिब किया था, न किसी ख़ास तवज्जो से उसकी तरफ देखा था, लेकिन फिर भी उसे उस शख्स से चिढ़ सी हो रही थी। सही तारीफ़ कर रही थी आप, ये डिश वाकई बहुत मज़े की है। अगरचा मैं वेजिटेरियन नहीं, लेकिन ये सब्जियां मुझे बहुत अच्छी लगी। उस डिश के कसीदे भी समन ने ही पढ़े थे, चुनांचा जवाबी तारीफ़ भी उसी से की गई। खाने के बाद वो लोग ड्राइंग रूम में जाकर बैठ गए। वो अपने कमरे में आ गई। वो कितनी देर बैठा और कब वापस चला गया उसे बिल्कुल पता नहीं चला। वो मैगज़ीन पढ़ते पढ़ते ही सो गई। सुबह उसकी आंख देर से खुली। आज खूब सोई तुम। वो मुंह धोकर नीचे आई तो समन ने उससे कहा। वो दूध का ग्लास लेकर समन के पास लाउंज में आ गई थी। कल रात तुम इतनी जल्दी क्यों सो गई थी? एक तो मुझे नींद आ रही थी और दूसरे तुम्हारे मेहमान आए हुए थे। बिला वजह अजनबी आदमी के साथ बैठकर गुफ्तगू करने का मेरा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था। उसने अखबार उठाते हुए जवाब दिया। वैसे सबा, मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है। आमिर से इर्तज़ा की अच्छी दोस्ती है, मगर वो इतना फारिग नहीं कि यूं ही गुजरते गुजरते ख्वामखा हमारे घर आ जाए, जबकि परसों रात ही तो हम लोगों की मुलाकात हुई थी। वो दूध का ग्लास खाली कर चुकी थी।
ग्लास सेंटर टेबल पर रखकर उसने दोबारा अखबार पर नज़रें जमा दी। उसने समन की बात अनसुनी कर दी। रात आमिर के जाने के बाद मैंने यही बात इर्तज़ा से कही तो वो हंसते हुए कहने लगे, तुम अब चौंकी हो, मैं परसों रात आमिर के घर ही चौंक गया था। हम दोनों गाड़ी से उतरे तो वो कितने पुरजोश तरीके से हमारा इस्तकबाल करने आया था, लेकिन फिर एकदम ही उसके चेहरे पर मायूसी छा गई। कितने मायूस से अंदाज में उसने तुमसे कहा था कि मैंने सब लोगों को इनवाइट किया था। वो अखबार पर से नज़रें हटाने और समन की तरफ देखने पर मजबूर हो गई। समन ये समझकर कि उसे इस जिक्र में दिलचस्पी हो रही है, मज़ीद तफसील के साथ इर्तज़ा की कही बातें बताने लगी। इर्तज़ा फ़ोन पर किसी से कह रहा था, प्रोग्राम तो बहुत अच्छा है, अच्छा चलो मैं समन से बात कर लूँ, फिर तुम्हें कंफर्म कर दूँगा। फिर अलविदाई कलिमात कहने के बाद उसने फ़ोन बंद कर दिया था। किसका फ़ोन था? समन ने उससे पूछा। आमिर का था, इर्तज़ा ने उसे बताया। फिर एक शरारती सी निगाह सबा पर डालकर समन से कहने लगा, पिकनिक का प्रोग्राम बनाया है उसने, कह रहा है दो छुट्टियां इकट्ठी आ रही हैं, इस मौके से फ़ायदा उठाकर कहीं घूमने चलना चाहिए। रज़ा और फ़ायज़ा होंगे, हम लोग होंगे और वो ख़ुद। उसकी बात सुनकर समन के चेहरे पर भी शोख सी मुस्कुराहट उभरी। फिर क्या ख़याल है सबा, चलोगी पिकनिक पर? वो मुस्कुराहट होठों पर दबाए उससे पूछ रहा था। उसे उस शख्स के चेहरे की मुस्कुराहट कभी इतनी बुरी नहीं लगी थी जितनी उस वक्त लग रही थी। बेचारा नौकरी पेशा आदमी है, मेरी और रज़ा की तरह बिजनेसमैन नहीं है। महीने में एक ही बार तनख्वाह मिलती है गरीब को। अब अगर तुम पिकनिक पर नहीं गई तो लामुहाला उसे कोई तीसरा प्रोग्राम तरतीब देना पड़ेगा और ये इजाफी बोझ उसकी जेब बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। वो निगाहों में शोखी और शरारत लिए उसे छेड़ रहा था। वो प्लेट मेज़ पर पटक कर एक झटके से सोफे पर से उठ गई। क्या हुआ सबा? समन उसे यूं गुस्से से उठता देखकर हैरान हो गई। उसके चेहरे पर से मुस्कुराहट गायब हो गई और इर्तज़ा भी हैरत से उसे देखने लगा। शोखी और शरारत की जगह उसके चेहरे पर संजीदगी छा गई थी। मैं तुम्हारे बुलाने पर यहाँ इसलिए नहीं आई थी समन कि तुम लोग मेरे लिए कोई बंदा ढूंढो और फिर ज़बरदस्ती उसके साथ मेरा ताल्लुक़ जोड़ने की कोशिश करो। उसकी आवाज़ अच्छी खासी बुलंद थी। क्या हो गया है सबा तुम्हें? इर्तज़ा तो यूं ही मजाक कर रहे थे, क्या तुम्हें मजाक समझना भी नहीं आता? समन के चेहरे पर नागवारी फैली। उसे सबा का ये बदतमीज़ अंदाज़ बहुत बुरा लगा था।
इस किस्म का मजाक मैं किसी का भी बर्दाश्त नहीं कर सकती, इर्तिज़ा भाई का भी नहीं। आप दोनों मियाँ बीवी को रिश्ते करवाने का इतना ही शौक़ है तो किसी और का रिश्ता करवा कर ये शौक़ पूरा कर लें। अपने लिए अपनी पसंद का बंदा मैं खुद ढूंढ लूँगी। इस बार उसकी आवाज़ तो बुलंद नहीं थी, लेकिन लहजा हनूज़ बदतमीज़ और गुस्ताख था। वो उन दोनों पर नज़रें डाले बगैर तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ती हुई अपने कमरे में आ गई। कितनी देर तक वो गुस्से से खौलती रही। बहुत देर तक बेड पर बैठे रहने के बाद वो ख़ुद को पुरसकून करने के लिए वॉशरूम में आ गई। काफ़ी देर तक चेहरे पर ठंडे पानी के छींटे मारते रहने के बाद जब उसने महसूस किया कि उसका इश्तियाल कदरे कम हो गया है तो वो वापस कमरे में आ गई। इर्तिज़ा तो नहीं, लेकिन वो तवक्को कर रही थी कि वो उसके पीछे ज़रूर आएगी। लेकिन अब जबकि कई घंटे गुजर चुके थे और वो नहीं आई तो उसे ये बात समझने में देर नहीं लगी कि समन उससे नाराज़ है। उसने कुछ देर पहले का सारा वाक़या याद किया। उसे ख़ुद पर से यूं इख्तियार खो देने पर सख्त तासुफ़ हुआ। उसने कभी इर्तिज़ा से मिसबिहेव नहीं किया था, फिर आज क्यों? उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसे बहुत रोना आ रहा था। सारी रात वो तकिए में मुंह देकर फूट फूट कर रोती रही। एक लम्हे के लिए भी उसकी आंख नहीं लगी थी। सुबह हो चुकी थी। बिस्तर से उठकर वो खिड़की के पास आई तो नज़रें लॉन में एक्सरसाइज करते इर्तिज़ा से टकराईं। वो दुपट्टा ओढ़कर कमरे से बाहर निकली। समन शायद अभी जागी नहीं थी। वो उसे कहीं नज़र नहीं आई थी। वो लॉन में आ गई। इर्तिज़ा की उसकी तरफ पुश्त थी, इसलिए उसने उसे आते हुए नहीं देखा था। अस्सलामुअलैकुम इर्तिज़ा भाई। उसे इर्तिज़ा का सामना करने के ख़याल से शर्मिंदगी हो रही थी, इसीलिए पीछे से ही आहिस्तगी से सलाम किया था। वो उसकी आवाज़ सुनकर चौंकने वाले अंदाज में बेसाख्ता मुड़ा। वालेकुम अस्सलाम। उसके चेहरे के तासुरात नॉर्मल थे। सलाम का जवाब उसने मामूल के अंदाज में दिया था। सॉरी इर्तिज़ा भाई, मैंने रात आपके साथ बहुत बदतमीज़ी की। मुझे इस तरह मिसबिहेव नहीं करना चाहिए था। समन ठीक कह रही थी, मुझे वाकई मजाक समझना नहीं आता। इतनी मामूली सी बात पर मैं ख्वामख्वाह चिढ़ गई। उसकी आंखों में दोबारा से आंसू आने लगे। इर्तिज़ा ने उसकी आंखों में बगौर देखते हुए उसकी बात सुनी। फिर वो उसका हाथ पकड़कर लॉन की चेयर्स की तरफ आ गया। बैठो सबा। उसके कहने पर वो फ़ौरन कुर्सी पर बैठ गई। वो ख़ुद भी उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया।
मम्मा कहती हैं, सबा बाज़ दफ़ा बहुत बदतमीज़ और मुँहफट हो जाती है। फिर उसे इस बात का एहसास भी नहीं रहता कि जिससे वो बात कर रही है वो उम्र और रिश्ते में उससे बड़ा है। वो उससे नज़रें मिलाए बगैर सर झुकाकर बोल रही थी। उसके लहजे में दुख और ख़ुद अपने लिए बहुत सा गुस्सा था। मुझे रात को ही अपनी बदतमीज़ी का एहसास हो गया था। मेरा दिल चाह रहा था मैं उसी वक्त आपसे आकर माफ़ी मांग लूँ, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी। आप भी सोचते होंगे कि उसकी आंखों से बहते आंसू उसकी गोद में गिर रहे थे। उसने एक बार भी इर्तिज़ा की तरफ नहीं देखा। मैंने कुछ नहीं सोचा सबा, मुझे ना तुम पर गुस्सा आया और ना ही मैं तुमसे नाराज़ हूँ। हाँ, मुझे हैरत हुई थी, मैं तुम्हारे रवैये पर हैरान हुआ था और अभी भी मेरी हैरत दूर नहीं हुई। उसने बड़ी संजीदगी और बुर्दबारी से उसे जवाब दिया। तुम्हें क्या बात बुरी लगी, मैं समझ नहीं पाया। बस वो मुझे अच्छे नहीं लगते। उस दिन जब वो घर आए थे तब समन ने इसी तरह की बातें की थी जैसी कल आप कर रहे थे। यही कि वो मेरी वजह से घर आए थे, उन्होंने मेरी वजह से अपने घर पर डिनर दिया था। मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी थी। आपके वो दोस्त बहुत अच्छे हैं इर्तिज़ा भाई, लेकिन ज़रूरी तो नहीं कि वो मुझे भी अच्छे लगे। इर्तिज़ा के चेहरे पर से संजीदगी गायब हो गई। उसके बोलने का अंदाज़ इतना सादा और मासूमाना था कि वो अपनी बेसाख्ता सी मुस्कुराहट बमुश्किल छुपा पाया। तुम्हें वो अच्छे नहीं लगे तो फिर वो कौन है जो तुम्हें अच्छा लगता है? उसने घबरा कर इर्तिज़ा की तरफ देखा। वो उसकी बौखलाहट को महसूस निगाहों से देख रहा था। बिला वजह तो कोई बुरा नहीं लगता। इस बुरा लगने के पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर होगी। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि वो वजह कहाँ पाई जाती है। ऐसी कोई बात नहीं है इर्तिज़ा भाई, आप बिल्कुल गलत समझ रहे हैं। उसने अपने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए उसे यकीन दिलाना चाहा। बात तो कुछ ऐसी ही लग रही है मिस सबा शफीक। चलो तुम नहीं बताना चाह रही तो रहने दो। अब की बार कराची आऊँगा तो ख़ुद ही वजह ढूंढ निकालूंगा। मेरा ख्याल है वो वजह तुम्हारी यूनिवर्सिटी में ही पाई जाती होगी। तभी मैं सोचा करता था कि सबा यूनिवर्सिटी जाकर इतनी बदल क्यों गई है, इतनी खोई खोई और अलग अलग क्यों रहने लगी है। वो अब की बार खुलकर हंस दिया। उसने कुछ कहने के लिए लब वा किए तो वो उसे टोकते हुए बोला, अब तुम ख्वामख्वाह अपनी एनर्जी ज़ाया करोगी, झूठ बोलोगी और मैं यकीन नहीं करूँगा। तुम्हारी एनर्जी भी ज़ाया होगी और झूठ बोलने पर गुनाह अलग मिलेगा। ऐसा करते हैं, इस बात को यहीं ख़त्म कर देते हैं, किसी और टॉपिक पर बात करते हैं।
आपने मुझे माफ़ कर दिया ना? सच बताएं इर्तिज़ा भाई, आपके दिल में मेरी तरफ से कोई बदगुमानी तो नहीं? इर्तिज़ा ने मुस्कुराते हुए नफ़ी में सर हिला दिया। उसी वक्त समन लॉन में चली आई। उन दोनों को साथ बैठा देखकर उसे बहुत ताजुब हुआ। रात सबा के रवैये पर गुस्सा आने के साथ साथ उसे इर्तिज़ा के सामने सख्त शर्मिंदगी भी हुई थी। रात उसी शर्मिंदगी में वो उससे कोई बात किए बगैर ही सो गई थी। वो उन दोनों के पास आकर खड़ी हो गई। आपके कपड़े मैंने निकाल दिए हैं, वो इर्तिज़ा से मुखातिब थी। इर्तिज़ा ने जवाब में अच्छा कहा तो वो फ़ौरन वापस मुड़ गई। उसने सबा की तरफ बिल्कुल भी नहीं देखा। उसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करके अपनी नाराज़गी का इजहार करती वो अंदर चली गई थी। समन मुझसे बहुत ज़्यादा खफा है, आप उससे मेरी दोस्ती करवा दें। समन को उसने कभी गुस्से में नहीं देखा था और अब जब वो पहली मर्तबा गुस्से में नज़र आ रही थी तो वो बहुत परेशान हो गई थी। जाकर सॉरी बोल दो, वो तुमसे ज़्यादा देर तक नाराज़ नहीं रह सकती। इर्तिज़ा कुर्सी पर से उठते हुए बोला, मैंने उससे बदतमीज़ी की होती तो वो बहुत आसानी से माफ़ कर देती, लेकिन मैंने तो आपसे बदतमीज़ी की है और इस बात पर वो मुझे इतनी आसानी से माफ़ नहीं करेगी। वो इर्तिज़ा से बराह रास्त ये ना कह सकी कि वो तुमसे इतनी शदीद मोहब्बत करती है कि हर उस शख्स से नफ़रत करती है जो तुम्हारे ख़िलाफ़ बोले, जो तुम्हारे ख़िलाफ़ सोचे। लेकिन इर्तिज़ा उसकी बात में छुपी ये बात समझ चुका था, इसीलिए मुस्कुराते हुए बोला, आओ तुम्हारी बहन साहिबा से सुलह करवा दूँ। वो दोनों साथ चलते हुए अंदर आ गए। समन किचन में थी। इर्तिज़ा को देखकर उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई थी, जो उसके पीछे किचन में आती सबा को देखकर फ़ौरन ही गायब भी हो गई थी। तुम किचन में क्यों आ गई? हमने कराची से ये जो मुलाजमा बुलवा रखी है उसी से काम करवाओ। समन ने एक नज़र इर्तिज़ा को देखा और फिर एक नज़र उसके पीछे खामोश खड़ी सबा को। फिर कुछ कहे बगैर उसने अपनी नज़रें उन दोनों पर से हटा ली और दोबारा अंडे फेंटने लगी। इर्तिज़ा ने उसे इशारे से उसके पास जाने को कहा तो वो फ़ौरन उसके पास आ गई। लाओ समन, ऑमलेट मैं बना दूँ। समन ने उसका हाथ झटक दिया। बहुत शुक्रिया, मैं ख़ुद बना लूँगी, आप ज़हमत ना करें। I am sorry Saman, please मुझे माफ़ कर दो। वो मुल्तजाना अंदाज में बोली, मगर समन पर बज़ाहिर उस सॉरी का कोई असर होता नज़र नहीं आया था। उसने बेचारगी से इर्तिज़ा की तरफ देखा। समन, मेरा ख़याल है तुम्हें सबा के साथ मज़ीद नाराज़गी का इजहार नहीं करना चाहिए। वो पहले ही बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है। मेरे हिसाब से इस किस्से को अब ख़त्म कर देना चाहिए। वो संजीदगी से बोलता हुआ समन के पास आ गया था। मैं इससे नाराज़ नहीं हूँ, बस मुझे अफसोस हो रहा है कि मेरी बहन इतनी बदतमीज़ है।
उसने एक तासुब भरी निगाह सबा पर डालते हुए कहा। सबा की आंखें एक मर्तबा फिर आंसुओं से भर गईं। जो कभी नाराज़ ना होते हों, वो अगर कभी नाराज़ हो जाएं तो उन्हें मनाना किस कदर मुश्किल होता है। ये बात उसे पहली मर्तबा पता चली थी। कौन कहता है सबा बदतमीज़ है? थोड़ी सी आउटस्पोकन और जज्बाती है, मगर बदतमीज़ हरगिज़ नहीं है। इर्तिज़ा ने हमेशा की तरह उसकी तरफदारी की थी। आप बिला वजह इसके हिमायती मत बने। इर्तिज़ा के साथ खुफगी का इजहार करते करते उसकी नज़र सबा पर पड़ी तो एकदम ही सारा गुस्सा और नाराज़गी भूल गई। उसकी आंखें जो आंसुओं से लबालब भरी हुई थीं, उन्होंने उसका गुस्सा यकलख्त ही ख़त्म कर दिया। सबा, तुम रो क्यों रही हो? मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ। उसने उसका हाथ पकड़कर अपने करीब कर लिया। नाराज़ नहीं हो फिर इतनी देर से इस तरह सपाट अंदाज में इसे उसे करके क्यों बात कर रही हो? उसके शिकवे पर इर्तिज़ा का कहकहा बेसाख्ता था। चलो दोनों बहनों की सुलह तो हुई, अब तुम दोनों आपस में गिले शिकवे करो, मैं तैयार होने जा रहा हूँ। उसके किचन से निकल जाने के बाद उन दोनों ने दोबारा एक दूसरे की तरफ बगौर देखा। खुद ही बदतमीज़ी करती हो, फिर मजलूम सी शक्ल बनाकर रोने भी खड़ी हो जाती हो। वो अपने हाथों से उसके आंसू साफ करने लगी। मैं तुमसे कभी नाराज़ नहीं हो सकती सबा, अगर चाहूँ तो भी नहीं। कुछ पल वो इसी तरह उसके कंधे पर सर रखकर खड़ी रही। चंद लम्हों के बाद वो खुद ही उसके कंधे पर से सर उठाकर उससे अलग हो गई। फिर सिर्फ उसी दिन नहीं बल्कि आने वाले दिनों में भी समन और इर्तिज़ा ने उस रात के हवाले से कोई बात नहीं की। उस रोज़ के बाद उन दोनों में से किसी ने भी आमिर के बारे में उससे कोई बात नहीं की थी। उसके वापस जाने से दो दिन पहले इर्तिज़ा और समन उसे शॉपिंग करवाने ले गए थे। हम दोनों ने आपस में तय किया था कि सबा को जाते वक्त कोई ज़बरदस्त सा गिफ्ट देंगे। फिर समन कहने लगी कि बजाय ख़ुद ख़रीदने के सबा को उसकी मर्ज़ी की चीज़ दिलवाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। चुनांचा तुम्हें शॉपिंग के लिए लेकर जाया जा रहा है और इस बात की मेरी तरफ से तुम्हें खुली इजाज़त है कि तुम जो दिल चाहें ख़रीद लेना। घर से निकलते वक्त इर्तिज़ा ने उससे कहा, इसकी क्या ज़रूरत है इर्तिज़ा भाई, मैं तो इतनी देर से यही समझ रही थी कि हम लोग कहीं घूमने जा रहे हैं। प्लीज़ आप ये शॉपिंग वॉपिंग रहने दें। उसने मना करना चाहा। तो सबा शफीक इतनी बड़ी हो गई है कि उन्हें मुझसे तकल्लुफ़ करना आ गया है। इर्तिज़ा ने बैक व्यू मिरर में उसे देखते हुए कहा, तुम कितनी भी बड़ी हो जाओ, मेरे लिए तुम वही छोटी सी सबा रहोगी, वो सबा जो मुझसे पूछ पूछ कर अपना स्कूल का काम करती थी। समन जो उसकी बातों को बड़ी दिलचस्पी से सुन रही थी, अचंभे से बोली, रोज़ाना आप इसे होमवर्क करवाते थे? और नहीं तो क्या, पूछो इससे। इर्तिज़ा बड़े मज़े से कहने लगा। हमेशा बच्ची ही तो समझा मुझे, कभी सोचा ही नहीं कि वो लड़की जिसे आप अब तक बच्ची समझते हैं वो बड़ी हो चुकी है। खिलौनों से बहलने वाला वक्त तो कब का पीछे रह गया। ज़िंदगी में उसने कुछ ख्वाब देखे थे, उसके वो सारे ख्वाब तिनका तिनका करके आप ही ने बिखेरे हैं। वो खामोशी से उन दोनों को देख रही थी। इर्तिज़ा समन को उसके बचपन के मुख्तलिफ़ वाक़यात मज़े ले लेकर सुना रहा था और वो बड़े इन्हमाक से सुन रही थी, साथ हंसती भी जा रही थी। यकीनन वो उन बातों को बहुत इंजॉय कर रही थी। फिर शॉपिंग सेंटर से मुख्तलिफ़ चीज़ों की शॉपिंग करते वो लोग अब कपड़ों की दुकान में खड़े थे। कोई खूबसूरत सा सूट पसंद करो अपने लिए। समन के कहने पर उसने इधर उधर नज़रें घुमाई तो ख़ुद ब खुद ही उसकी निगाह एक सफ़ेद रंग के लिबास पर जाकर ठहर गई। समन, ये सूट तुम ख़रीद लो। कबल इसके कि वो उस सूट की तरफ इशारा करती, इर्तिज़ा ने उसे हाथ में लेते हुए समन से कहा, लेकिन मैं अपने लिए तो शॉपिंग करने नहीं आई थी। समन एक कदम आगे बढ़ाकर इर्तिज़ा के बराबर जाकर खड़ी हो गई और सूट की तरफ देखते हुए बोली, बस तुम ये ले लो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। वो क़तियत भरे अंदाज में बोला, फिर उस पर से नज़रें हटाकर सबा से पूछने लगा, क्यों सबा, पसंद आया तुम्हें कोई सूट? इर्तिज़ा ने जैसे ही सूट को समन के लिए पसंद किया, उसने फ़ौरन अपनी नज़रें उस सूट पर से हटा ली। वो अब गायब दिमागी से इर्द गिर्द नज़रें दौड़ाती जैसे कोई सूट पसंद करना चाह रही थी। जी इर्तिज़ा भाई, मैं देख रही हूँ। अपनी आवाज़ में बशाशत और ताज़गी पैदा करने की कोशिश करने के बावजूद उसे ऐसा लगा जैसे उसके लफ्ज़ रो रहे हैं। ये पिंक सूट देखो, कैसा लग रहा है। समन ने उसे इशारे से एक सूट दिखाया। हाँ वाकई ये बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत खूबसूरत और मुनफरिद प्रिंट है। उसने फ़ौरन समन से इत्तेफाक करते हुए सेल्समैन से वो पिंक सूट निकालने के लिए कहा। कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर वो वाइट सूट की जगह पिंक ले ले, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर जो चीज़ उसने पसंद की वो इर्तिज़ा समन को दे रहा है। उसकी तो ज़िंदगी का सबसे अव्वलीन ख्वाब, सबसे बड़ी ख्वाहिश इर्तिज़ा ने उससे छीन कर समन को दे दी थी। वो जब इतनी बड़ी बात पर समझौता कर सकती है तो इस मामूली से सूट पर क्यों नहीं। उसने खुशी खुशी वो शॉपर अपने हाथ में लिया जिसमें वो पिंक सूट रखा हुआ था और जिसे उसका दिल चाह रहा था कि वो आग लगा दे। उसके बाद भी वो लोग काफ़ी देर तक शॉपिंग करते रहे थे।
अब कितने दिनों तक मैं तुम्हें याद करके उदास हुआ करूँगी। एयरपोर्ट पर उसे रुखसत करने इर्तिज़ा के साथ समन भी आई थी। वो उसके जाने पर बहुत उदास नज़र आ रही थी। इतनी जल्दी तुम्हारी छुट्टियाँ ख़त्म हो गई, पता ही नहीं चला। दिल चाह रहा है अभी तुम्हें जाने ही ना दूँ। समन उसके गाल चूमते हुए बोली, इतनी मेरी याद आती है तो कराची आ जाओ। इर्तिज़ा भाई का जब लाहौर में काम मुकम्मल हो जाएगा वो तब वापस आ जाएंगे। उसने बज़ाहिर बड़ी संजीदगी और अपनाइयत से उसे मशवरा दिया। उस बात पर समन की खामोशी लाजमी थी। इर्तिज़ा उसे खामोश देखकर हंस पड़ा था। देखा इर्तिज़ा भाई, ये पकड़ी गई। मेरा नंबर उसने आपके बाद रखा है। आपके बगैर ये कराची कभी नहीं आएगी, मगर मुंह से ये बात कबूलेगी भी नहीं। वो हंसते हुए इर्तिज़ा से कह रही थी। अंदाज सरासर समन को चढ़ाने वाला था। हर मोहब्बत की अपनी अलग जगह और अलग मकाम होता है। जो इर्तिज़ा है वो कोई नहीं हो सकता और जो तुम हो वो भी कोई दूसरा नहीं हो सकता। सबा तैयार रहो, बस अब रोने धोने का सेशन शुरू होने वाला है। समन को आंसू रोकते देखकर इर्तिज़ा ने उससे कहा, जी नहीं, मैं कोई नहीं रो रही। उसने खुफकी से इर्तिज़ा की तरफ देखा। अपना ख्याल रखना सबा। उसने दोबारा सबा की तरफ देखा। मैं तो अपना ख्याल रख ही लूँगी, तुम अपना ख्याल ज़रा अच्छी तरह रखना, नहीं तो अब की बार मेरे बजाय अम्मा आएंगी तुम्हारे ख्याल रखने के लिए। उसने धमकी देते हुए कहा। वो मम्मा की गोद में सर रखे उन्हें अपने लाहौर के क़याम की तफसीलात सुना रही थी। कितने दिन बाद आज आपने मुझे इस तरह अपने पास लिटाया है मम्मा। वो आंखें बंद करके लेटी हुई थी। मम्मा उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए हंसने लगी। इतनी बड़ी हो गई हो, अभी तक मम्मा की गोद चाहिए। कल तो तुम्हारी शादी करूंगी, फिर मम्मा की गोद कहाँ से आएगी? मुझे तो मेरी मम्मा की गोद हमेशा चाहिए, सारी ज़िंदगी। जब मैं बूढ़ी हो जाऊंगी ना तब भी। उसने शादी के जिक्र पर बुरा सा मुंह बनाकर कहा। मम्मा, समन ने अपना घर इतना खूबसूरत सजाया है। समन इर्तिज़ा भाई के साथ बहुत खुश है। इर्तिज़ा भाई उसका बहुत ख्याल रखते हैं। हाँ, मुझे पता है ये बात। उसकी बात सुनकर सरशारी से मुस्कुराते हुए उन्होंने कहा था। इसीलिए तो मैं उसकी दूरी खुशी खुशी बर्दाश्त कर रही हूँ, वरना उसे खुद से दूर भेजने का अब मुझ में हौसला नहीं। मगर जब बेटी अपने घर में अपने शौहर के साथ खुश होती है ना, फिर चाहे वो माँ को महीनों अपनी शक्ल ना दिखाए, माँ का दिल मुतमईन रहता है। समन यहाँ मेरे पास रहती, मेरी ख्वाहिश तो यही थी। फिर अब जबकि वो प्रेग्नेंट है, उस वक्त तो मेरी शदीद ख्वाहिश है कि वो मेरे पास रहे और मैं ख़ुद उसका ख्याल रखूं।
जिनसे बहुत मोहब्बत होती है ना सबा, फिर उनकी खुशी में ही हम अपनी खुशी ढूंढते हैं, चाहे उनकी उस खुशी में हमारे लिए कोई तकलीफ़ दे आजमाइश ही क्यों ना हो। मोहब्बत की जो तारीफ़ ममा उसे बता रही थी वो उसकी समझ से बाहर थी। ऐसा किस तरह हो सकता है? मोहब्बत में इतना हौसला और इतना सब्र कैसे आ सकता है? उसकी सोच शायद अभी ख़ाम है, वो अभी इमेच्योर है। उसने दुनिया को सही से देखना और समझना शुरू नहीं किया। शायद आने वाले वक्त में वो मोहब्बत की इस तारीफ़ को समझ जाए, मोहब्बत उसे ज़िद के बजाय सब्र करना सिखा दे। वो एक बहुत ही रोशन और चमकीली सुबह थी जब मास पैदा हुआ। कितना प्यारा था वो, गोल मटोल सा, खूबसूरत, सेहतमंद सा। उनके घर में खुशियों की बारात उतर आई थी। अम्मा की खुशी के मारे कदम ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। बाबा सारे ख़ानदान में मिठाई तकसीम करवाते फिर रहे थे। समन माँ बनकर और भी पुरवकार और हसीन लग रही थी। अल्लाह ने उसकी दुआ कबूल कर ली थी, उसे बेटा दे दिया था जो शक्ल सूरत में बिल्कुल अपने बाप जैसा लग रहा था। अम्मा ने मांस को गोद में लेकर चूमते हुए बेसाख्ता कहा, ये तो बिल्कुल इर्तिज़ा का बचपन है। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे वक्त पीछे की तरफ सफ़र कर गया है और इर्तिज़ा फिर से मेरी गोद में आ गया है। उसने डरते डरते मांस को अपनी गोद में लिया था। ज़िंदगी में पहली मर्तबा इतने छोटे बच्चे को उठाया था। उसके छोटे छोटे और नाजुक से हाथ पांव उसे कंफ्यूज कर रहे थे। बड़ी एहतियात से उसने उसे गोद में लिया था। ममा उसके डरे हुए अंदाज पर हंस दी। फिर मुस्कुराते हुए वो उसे समझाने लगी कि इतने छोटे बच्चों को किस तरह उठाया जाता है। बहुत आहिस्तगी से उसने मांस का माथा चूमा तो वो एक बहुत ही मुख्तलिफ से एहसास से दो चार हुई। उसे यूं लगा जैसे उस नन्हे से वजूद में से मोहब्बत की बहुत ताकतवर शुआएँ निकल रही हैं और वो ताकतवर शुआएँ सीधी उसके दिल पर पड़ रही हैं। उसका दिल चाहा वो उसे ख़ुद में भींच कर बहुत सारा प्यार करे। मोहब्बत का ये कैसा एहसास जागा था उसके दिल में? क्या इसलिए कि वो इर्तिज़ा का बेटा था या फिर इसलिए कि वो समन का बेटा था, उसकी बहन का बेटा? इस सवाल का जवाब उसके पास नहीं था। वो यूनिवर्सिटी से आकर बैग और दुपट्टा कमरे में उछालती सीधी समन के कमरे में आ गई थी। इर्तिज़ा अकीके के अगले रोज़ वापस चला गया था, जबकि समन अभी यहीं पर थी। मास जागा हुआ था, समन के पास लेटा था। वो खामोशी से लेटी एक टुक उसी को देख रही थी। ऐसे टिकटिकी बांधकर क्यों देख रही हो मेरे भांजे को? क्या नज़र लगाने का इरादा है? वो दूसरी तरफ से आकर बेड पर चढ़ गई और फौरन ही मांस को गोद में उठा लिया। समन जवाबन सिर्फ मुस्कुराई थी। तुम अभी इतनी खामोशी से लेटकर मांस को देखते हुए क्या सोच रही थी?
बताऊंगी तो तुम हंसोगी, वो मुस्कुराते हुए बोली। मैं मांस के बारे में सोच रही थी सबा, वो जब चलना शुरू करेगा तो कैसा लगेगा? उसका वो छोटा सा पहला कदम कैसा होगा? वो थोड़ा सा चलकर लड़खड़ा कर गिरने लगेगा। जब मैं जल्दी से उसे थाम लूँगी, गिरने से बचा लूँगी, फिर उसके दोनों हाथ पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता लेकर उसे चलाते हुए उसका चलने का शौक़ पूरा करवाऊंगी। उसके तसव्वुरात की दुनिया सबा के बेसाख्ता से कहकहे ने ख़त्म कर डाली। फिर वो और बड़ा होगा, स्कूल से कॉलेज और फिर कॉलेज से यूनिवर्सिटी में पहुंच जाएगा। अपनी किसी खूबसूरत सी क्लास फेलो के साथ उसका ज़बरदस्त किस्म का अफेयर चलेगा। तुम रिवायती मायों की तरह विलन का किरदार अदा करते हुए ये शादी नहीं हो सकती का ऐलान करोगी। मैं ऐसे मौके पर अपने भांजे की हिमायत करूंगी। फिर अगर तुम्हारी मुखालिफत के बावजूद भी ये शादी हो गई तो तुम अपनी बहू का जीना धोबर कर दोगी। तुम जालिम और ख़तरनाक किस्म की सास बनकर कितनी प्यारी लगोगी। वो अपनी बातों को एंजॉय करते हुए बेतहाशा हंस रही थी। समन भी खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। हद है सबा, मैं इतनी संजीदगी से बात कर रही थी और तुम कहाँ से कहाँ पहुँच गई। वो दोनों मिलकर हंसने लगी। सबा, ये सूप समन को दे आओ। ममा ने समन के लिए सूप तैयार करके उससे कहा था। वो खुद अपने वो खुद अब रात के खाने के लिए डैडी की पसंदीदा फ्रूट सैलेड बनाने में मसरूफ़ थी। उससे कहना बग़ैर नखरा दिखाए सारा सूप पीना है। ट्रे हाथ में पकड़कर किचन से निकलते हुए उसने ममा की बात सुनी और सर हिलाते हुए समन के कमरे में आ गई। वो कमरे में आई तो समन किसी से फ़ोन पर बातें कर रही थी। बहुत मज़ा आ रहा है मुझे यहाँ पर। सब ऐसे नखरे उठा रहे हैं मेरे जैसे मैं कोई वीआईपी हूँ। अभी अभी सबा कमरे में आई है मेरे लिए ट्रे में कुछ लेकर, वो हंसते हुए कह रही थी। अभी एक हफ्ता तो हुआ है आपको गए हुए, रहे थोड़े दिन के लिए। अच्छा है, मेरी अहमियत पता चल रही होगी। मेरा फ़िलहाल वापसी का कोई इरादा नहीं, मैं यहाँ बहुत इंजॉय कर रही हूँ। उसने समन के सामने लाकर ट्रे रख दी, फिर एक नज़र मांस पर डाली। वो कॉट में लेटा बेखबर सो रहा था। अच्छा, अब मैं फ़ोन बंद कर रही हूँ, मुझे सूप पीना है। फिर खुदा हाफिज़ कहते हुए समन ने फ़ोन बंद कर दिया। इर्तज़ा का फ़ोन था, मुझसे वापस आने के लिए कह रहे थे। समन ने सूप का प्याला अपने हाथों में लेते हुए उससे कहा, देखो ज़रा, मुझे घर की सजावट और शॉपिंग का लालच देकर बुलाने की कोशिश की जा रही है। वो बहुत खुश नज़र आ रही थी। उसने बहुत खामोशी से समन के खुशी से झिलमिलाते हुए चेहरे की तरफ देखा। तुम सूप पियो समन, ममा ने कहा है सारा सूप पीना है तुम्हें। मैं किचन में जा रही हूँ, ममा डैडी के लिए फ्रूट सैलेड बना रही है, थोड़ी उनकी हेल्प करवा दूँ। समन ने चमचा मुंह में ले जाते हुए सर हिलाकर गोया उसे जाने की इजाज़त दी।
वो कमरे से निकलकर कॉरिडोर में आ गई। समन, आज दोपहर जब तुम मुझसे अपने ख्वाब शेयर कर रही थी तो मैं उन्हें इतने ही प्यार से सुन रही थी जितने प्यार से तुम उन्हें सुना रही थी। मुझे एक पल के लिए भी तुम्हारे ख्वाबों से हसद महसूस नहीं हुआ था। वो मेरी बहन के ख्वाब थे। फिर तुमने मेरे ख्वाबों के साथ ऐसा क्यों किया समन? उजाड़ डाले ना तुमने मेरे वो सारे ख्वाब। वो ख्वाब जो मैं अपनी ज़िंदगी के सत्रह सालों तक देखती रही। मुझे ये बात याद आती है कि तुम ही वो लड़की हो जिसने मेरे ख्वाब मुझसे छीन लिए। तो फिर मुझे तुमसे नफ़रत भी महसूस होती है और तुमसे तुम्हारे ख्वाब छीन लेने का भी दिल चाहता है। और जब तुम्हें अपनी बहन की नज़र से देखती हूँ तो तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, तुम पर प्यार आता है। और इर्तिज़ा गज़नफ़र के साथ देखती हूँ, उसके हवाले से देखती हूँ तो तुम उसकी महबूबा हो, उसकी बीवी हो, उसके बच्चे की माँ हो, तो मुझे तुमसे नफ़रत होने लगती है। तुम्हें उसके साथ देखकर, उसके बारे में इतने इस्तेहक़ाक़ के साथ बोलता देखकर आज भी मुझे इतनी ही तकलीफ़ होती है, उतनी ही अजियत जितनी अव्वल रोज़ हुई थी। वो ममा के पास किचन में आ गई थी। समन इर्तिज़ा से आने के लिए मना करने के बावजूद दो दिन बाद ही लाहौर चली गई थी। अम्मा समन के साथ गई थी। पहले अगर उन्हें सिर्फ समन की फ़िक्र रहा करती थी तो अब फ़िक्र करने के लिए मुआज़ का भी इजाफ़ा हो गया था। उसके जाने के बाद घर में हर तरफ सन्नाटा फैल गया था। इर्तिज़ा का लाहौर में काम ख़त्म हो गया था। वो लोग कराची वापस आ गए। माज़ अब ग्यारह माह का हो चुका था। उसकी पहली सालगिरह आने में सिर्फ एक महीना रहा था। बला का ज़िद्दी और शरारती था वो। सब घर वालों को नचाए रखता था। उसकी शरारतों और शोर शराबे से घर में ज़िंदगी की एक नई लहर दौड़ जाती। वो एक अकेला बच्चा था और लाड उठाने वाले बहुत से लोग। अम्मा खुश हो होकर अपने बच्चों को देखती। उनका ख़ानदान मुकम्मल हो गया था। सिर्फ ज़फ़र की कमी थी, बाकी उनके सब बच्चे उनकी निगाहों के सामने थे। आमिर की शादी हो गई पिछले महीने। मुआज़ को खिचड़ी खिलाते हुए समन ने उसे मुखातिब किया। वो मुआज़ के साथ ब्लॉक से खेलने में मसरूफ़ थी। कौन आमिर? उसे वाकई याद नहीं आया था। ज़्यादा मत बनो, वो फ़ायज़ा का कज़िन। अब ये मत कहना कि कौन फ़ायज़ा। समन ने किस कदर नाराज़ लहजे में कहा। अच्छा वो, हाँ याद आ गया मुझे, बहुत मुबारक हो। उसके लिए जैसे इस बात में कहीं अफसोस का कोई पहलू था ही नहीं। किससे हुई उसकी शादी? वो जो लड़कियां उसके पीछे कतार लगाए खड़ी रहा करती थी, उन्हीं में से किसी एक से हुई है या कोई और है? अपनी उसी मसरूफियत के साथ उसने बग़ैर सर उठाए पूछा।
कज़िन है उसकी, बहुत प्यारी है। फाइन आर्ट्स में ग्रेजुएशन कर रखा है उसने। इस्लामाबाद में हुआ था उसका वलीमा, हम लोग भी गए थे। इतना शानदार कपल है उन दोनों का। वलीमे वाले दिन आमिर ग्रे सूट में बेहद हैंडसम लग रहा था। हालांकि किसी से जेलस होना अच्छी बात नहीं, लेकिन फिर भी मुझे उसकी बीवी से इतनी जेलसी हो रही थी। समन ने बहुत दुख भरे अंदाज में उसे तफसील सुनाई। तुम क्यों जेलस हो रही थी? वो इर्तिज़ा भाई से ज़्यादा हैंडसम तो नहीं लग रहा होगा। बिला वजह इतराओ मत, सब पता है मुझे। अच्छा लगता था आमिर मुझे तुम्हारे लिए। फ़ायज़ा ने मुझसे तुम्हारे और आमिर के रिश्ते के बारे में एक बार बात भी की थी, जब तुम लाहौर हम लोगों के पास रहकर वापस आ गई थी। उसके कुछ दिन बाद। जाहिर सी बात है आमिर ने उससे ये बात करने के लिए कहा होगा। मेरे हाँ करने की देर थी, आमिर फ़ौरन अपने पेरेंट्स को यहाँ कराची रिश्ता मांगने के लिए भेज देता। इतना दिल दुखा मेरा उसको मना करते हुए, मगर तुम जो इतनी शिद्दत के साथ उसके बारे में नापसंदीदगी जाहिर करती रही थी, तो मैं बात आगे कैसे बढ़ा सकती थी? समन ने बहुत गुस्से से उसे घूरते हुए सारी बात बताई। वो समन की बातें सुन तो रही थी, मगर किसी ख़ास तवज्जो के बगैर। सबा, तुम मुझे सच सच बताओ, आमिर को नापसंद करने की असल वजह क्या थी? तुम्हारा उस रात का रद्द अमल मेरे लिए बहुत हैरत अंगेज़ था। इतनी शिद्दत से तुमने उस बारे में अपनी नागवारी का इजहार किया था कि मुझे यूं लगा जैसे तुम किसी और को पसंद करती हो। तब इस बारे में मज़ीद बात करना मैंने मुनासिब नहीं समझा था। इर्तिज़ा से भी मेरी कभी इस बारे में बात नहीं हुई। शायद मेरी तरह उन्होंने भी दानिस्ता इस बात को इग्नोर करने की कोशिश की होगी। मैंने सोचा था कुछ दिनों बाद तुमसे पूछूंगी, लेकिन फिर मास के होने के बाद तो मैं हर बात ही भूल गई। ये तो पिछले महीने जो उसके वलीमे का कार्ड आया और फिर हम लोग वहाँ गए तो मुझे वो भूली हुई बात याद आ गई। वो मास को खाना खिला चुकी थी। नैपकिन से उसका मुंह साफ करने के बाद अब वो मुकम्मल तवज्जो के साथ उसी को देख रही थी। क्या वाकई कोई है जिसे तुम पसंद करती हो, या फिर ये महज मेरा वहम है? देखो, सच सच बताना, अगर तुमने मुझसे झूठ बोला और फिर बाद में मुझे सही बात कहीं और से पता चली तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। मैंने तुमसे इर्तिज़ा के बारे में हर बात शेयर की थी। की थी क्या, अभी भी करती हूँ। जब मैं तुम्हें अपनी हर बात बताती हूँ तो मेरा ये हक है कि तुम भी मुझसे कुछ मत छुपाओ। तुम मुझे हर बात इसीलिए बताती थी क्योंकि तुम्हारे पास बताने के लिए बहुत सारी बातें थी। मैं तुम्हें क्या बताऊं? काश तुम्हारी तरह कोई लव स्टोरी मेरी भी होती। एक हैंडसम सा बंदा जो दिलो जान से मुझ पर फ़िदा हो रहा है और जिसे देखकर मेरा दिल तेज़ तेज़ धड़कना शुरू कर देता हो। अफसोस, मेरे पास तुम्हें सुनाने के लिए कोई हसीन और रंगीन कहानी नहीं है। वो शगुफ्तगी से हंस दी।
फिर वो तुम्हें इतना बुरा क्यों लगता था? वो हैंडसम बंदा दिलो जान से फिदा हो तो रहा था तुम पर। समन ने जिरह की। तुम्हें सिडनी में अपना क्लास फेलो जो बहुत जीनियस था, बहुत हैंडसम था और तुम्हें बहुत पसंद भी करता था, क्यों अच्छा नहीं लगता था? और वो तुम्हारे अंकल का बेटा जो सिर्फ तुम्हारी एक झलक देखने के लिए तुम लोगों के घर आया करता था, कितना क्वालिफाइड था, फिर क्यों तुमने उसे नापसंद किया? क्यों नहीं तुमने उसकी मोहब्बत कबूल कर ली थी समन? वो बहुत मुदल्लिल अंदाज में बोली। समन लाजवाब हो जाने वाले अंदाज में खामोशी से उसे देखती रह गई। हर अच्छा शख्स जो मुझे पसंद भी कर रहा हो, ज़रूरी नहीं है कि मैं भी उसे पसंद करने लगूं, और ये भी ज़रूरी नहीं कि इस नापसंदीदगी के पीछे कोई ना कोई वजह हो। ऐसे ही मेरे पास भी उसे नापसंद करने की कोई वजह नहीं, सिवाय इसके कि वो वो नहीं जिसे देखकर मेरा दिल तेज़ तेज़ धड़कने लगे या शायद कुछ पल के लिए धड़कना भूल जाए। समन के पास अब बहस करने के लिए कोई पॉइंट नहीं बचा था। मास की पहली सालगिरह आने में चंद दिन रह गए थे। घर में सबकी ख्वाहिश थी कि सालगिरह की तकरीब खूब शानदार तरीके से मुनक्किद की जाए। घर में कई दिन पहले से फंक्शन की तैयारियां शुरू हो गई थीं। समन को ज़फ़र के इस मौके पर दूर होने पर बहुत रंज था। वैसे फरमाइशें कर कर के मास की तस्वीरें और मूवी मंगवाते रहते हैं। देखूं तो सही, मेरा भांजा कितना बड़ा हो गया है। और अब जब उसी लाडले भांजे की सालगिरह है तो इन्हें तोहफ़ा भेजना तो दूर की बात, फ़ोन पर मुबारकबाद देना भी याद नहीं रहा। वो ममा से गिले शिकवे करने में मसरूफ़ थी। उन दोनों से कुछ फासले पर बैठा इर्तज़ा बज़ाहिर मुआज़ के साथ खेलता हुआ उस गुफ्तगू को लापरवाही से सुन रहा था, लेकिन उसकी आंखों में एक शोख सी मुस्कुराहट छुपी हुई थी। ज़फ़र ने अपने आने की इतला सिर्फ उसी को दी थी। यकीनन वो इस तरह अचानक पहुंचकर सबको सरप्राइज़ देना चाहता था। थोड़ी देर बाद जब वो मुआज़ को समन की गोद में देखकर ये कहता हुआ कि मैं अभी थोड़ी देर में आता हूँ, घर से गाड़ी लेकर निकला तो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो ज़फ़र को लेने एयरपोर्ट जा रहा है। ज़फ़र को एकदम से अपने सामने देखकर सभी बहुत खुश हो गए, मगर समन की तो खुशी देखने से ताल्लुक़ रखती थी। घर में पहले ही खुशियों ने कदम जमा रखे थे। उन खुशियों और रौनकों को ज़फ़र की आमद ने कई गुना बढ़ा दिया था। वो तैयार होकर समन के कमरे में आई तो वो भी तैयार हो चुकी थी। पर्पल कलर की खूबसूरत काम से भरी हुई कीमती साड़ी पहने वो हमेशा से भी बढ़कर हसीन लग रही थी। बहुत खूबसूरत लग रही हो तुम, ये सेट इस साड़ी के साथ बहुत अच्छा लग रहा है। अंदर आकर उसे देखते हुए उसने बेसाख्ता तारीफ़ की। तुम भी बहुत खूबसूरत लग रही हो, लेकिन तुमने बाल क्यों नहीं खोले? इन कपड़ों के साथ बाल खोलती तो ज़्यादा अच्छा लगता। वो मांस को तैयार कराने में मसरूफ़ थी। उसकी तैयारी को गौर से देखने के लिए उसने सर ऊपर उठाया था।
अम्मा ने मना कर दिया यार, उन्हें लगता है कि कहीं मेरे हसीन बालों को किसी की नज़र न लग जाए। उसने हंसते हुए उसे बताया, लोगों को और काम थोड़ा ही है दुनिया में। वो बेचारे इतने फारिग हैं कि मेरे बालों की खूबसूरती पर खूब गौर फ़िक्र भी करेंगे और फिर उन्हें नज़र भी लगा देंगे। माज समन की गोद में उछल कूद कर रहा था। उसे समन की तैयारी की फ़िक्र लाहक हुई, लेकिन वो ख़ुद अपनी तैयारी के ख़राब हो जाने के बारे में ज़रा भी मुतफ़क्किर नहीं थी। मेरा बेटा मेरी गोद में आकर खुश हो रहा है और मैं ये सोचकर उसे खुद से दूर कर दूं कि कहीं मेरी साड़ी ख़राब ना हो जाए। उसने मास के हाथ चूमते हुए कहा। मास के लिए वो हमेशा ऐसी ही दीवानगी दिखाती थी, मगर आज तो ये दीवानगी हमेशा से भी बढ़कर नज़र आ रही थी। वो बहुत दिलचस्पी से माँ बेटे की मोहब्बत देख रही थी। वो कभी उसके हाथ चूमती, कभी गाल, कभी माथा, और उसे जैसे माँ के इस लम्स से बहुत तस्कीन मिल रही थी। खूब खिलखिलाकर हंसते हुए वो अपनी खुशी का इजहार कर रहा था। तुम तो ऐसे प्यार कर रही हो समन, जैसे ये तुमसे कहीं दूर जाने वाला है। वो उसकी बेताबी और वालेहाना अंदाज देखकर कहे बिना न रह सकी। अल्लाह ना करे जो कभी माज मुझसे दूर हो। समन को उसकी बात पसंद नहीं आई। मैं अपने बेटे को कभी खुद से दूर नहीं जाने दूंगी, उसे हमेशा अपने पास रखूंगी, पढ़ने के लिए भी बाहर नहीं भेजूंगी। वो उसे उसी अंदाज से प्यार करते हुए उससे बोली। उसी वक्त कमरे का दरवाज़ा खोलकर इर्तज़ा अंदर आया। एक बहुत ही भरपूर निगाह उसने समन पर डाली। सबा की मौजूदगी की वजह से वो मुंह से तो कुछ नहीं बोला, लेकिन उसकी निगाहों की सताइशी चमक बता रही थी कि वो उसे उस रूप में बहुत प्यारी लग रही है। इर्तज़ा, देखिए माज शेरवानी और पजामे में बिल्कुल शहजादा लग रहा है। उसने इर्तज़ा की तवज्जो बेटे की तरफ मबजूल करवाई। वो उसके कहने से पहले ही माज को देख चुका था। मुस्कुराते हुए उसने आगे बढ़कर उसके गाल चूमे। अपनी ममा को बताओ कि वो ख़ुद भी बिल्कुल शहजादी लग रही हैं। वो मुस्कुराते हुए पीछे हट गया। समन इन कमेंट्स पर बुरी तरह झीप गई। सबा, तुम हम तीनों की एक तस्वीर तो खींचो ज़रा जल्दी से, फिर मैं केक लेने जाऊंगा। उसने साइड टेबल पर रखा कैमरा उसके हाथ में पकड़ाते हुए कहा। वो दोनों एक साथ खड़े हो गए। मास को समन ने गोद में उठा लिया। सबा, तस्वीर बहुत अच्छी आनी चाहिए, तुम्हारी फ़ोटोग्राफी का इम्तिहान है आज। उसने कैमरा आंख से लगाया तो इर्तज़ा बोला। समन और इर्तज़ा के चेहरे पर तो मुस्कुराहट थी ही, मास भी खूब खिलखिला रहा था। उसने तस्वीर खींच ली। इर्तज़ा ड्रेसिंग टेबल से गाड़ी की चाबी और वॉलेट उठाने लगा तो समन बोली, मैं भी चलूँ आपके साथ? मुझे ममा के और अपने लिए गजरे ख़रीदने हैं। इर्तज़ा ने अज़बात में सर हिला दिया। तुम भी आ जाओ सबा, अभी तो कोई मेहमान भी नहीं आया। फंक्शन शुरू होने में खासा वक्त है अभी। मांस को गोद में उठाकर इर्तज़ा के पीछे जाते हुए वो उससे बोली। मांस के लिए वो बेहतरीन से कम किसी चीज़ पर राज़ी नहीं होती थी। इर्तज़ा के साथ मिलकर उसने खूब सारी बेकरीज छानी थी अपनी पसंद का केक बनवाने के लिए। तुम लोग बैठो, मैं केक लेकर आता हूँ। बेकरी के पास लाकर गाड़ी रोकते हुए वो उन लोगों से बोला। फिर वो अंदर चला गया और वो दोनों उसका इंतज़ार करने लगी। सबा देखो, वो सामने जो लड़का गजरे बेच रहा है, उसके गजरे कितने खूबसूरत और बिल्कुल फ्रेश लग रहे हैं। समन ने उसे वो लड़का दिखाया जो सिग्नल बंद होने पर हर गाड़ी के पास जाकर उसमें बैठे लोगों से अपने गजरे ख़रीदने के लिए कह रहा था। मैं उससे गजरे लेकर आती हूँ। इतने खूबसूरत गजरे किसी दुकान पर मिलने मुश्किल हैं। उन लोगों की गाड़ी सर्विस रोड पर बेकरी के सामने पार्क हुई हुई थी और वो लड़का सामने रोड पर इधर से उधर भागता गजरे बेच रहा था। अभी इर्तज़ा भाई आ जाएंगे, तुम उनसे मंगवा लेना, खुद कहाँ जाओगी उसके पीछे। उसने उसे मना करना चाहा। दो मिनट लगेंगे यार, ये गई और ये आई। वो उसकी बात अनसुनी करके गाड़ी से उतर गई। वो खिड़की का शीशा नीचे करके उसकी तरफ देखती रही। फुटपाथ से उतरकर रोड के किनारे पर खड़े होकर ही समन ने उस लड़के को आवाज़ दी थी। उसने समन की आवाज़ सुन ली थी। वो रोड के दूसरी तरफ था। वो समन की तरफ आने लगा, मगर उसके पहुंचने से पहले सामने से इंतहाई तेज़ रफ्तार बस समन तक पहुंच गई। वो बस स्टॉप नहीं था, बस उस जगह लाकर रोकने का कोई जवाज़ नहीं था, और वो भी इतनी तेज़ रफ्तारी से। उसने समन को रोड पर गिरते देखा। बस के टायर उसे कुचलते हुए कुछ दूर जाकर रुके थे। समन! उसके मुंह से चीख निकली थी। उसका बैग उसकी गोद से फिसलकर सीट पर गिर गया। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर दीवानावार उसकी तरफ भागी। सिर्फ उसी ने ये मंजर नहीं देखा था। बेकरी से केक का डब्बा हाथ में लेकर निकलते हुए इर्तज़ा ने भी उसे गिरते और बस के नीचे आकर कुचले जाते देखा था। केक का डब्बा उसके हाथ से गिर गया था। वो अंधाधुंध भागा। सबा से भी पहले वो उस तक पहुंच चुका था। उसके कहाँ कहाँ से खून बह रहा था पता नहीं चल रहा था, मगर वो पूरी की पूरी खून में नहाई हुई थी। समन आंखें खोलो, देखो कुछ नहीं हुआ, अभी हम हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे। वो पागलों की तरह उसे झंझोड़ कर बोला। फिर उसे अपने बाजुओं में उठाकर तेज़ी से वापस गाड़ी की तरफ आया। उसके जिस्म से बहने वाला बेतहाशा खून उसे हरासा कर रहा था। उसकी कमीज़ और उसके हाथ समन के खून से पूरे भीग गए थे। उसे गाड़ी की पिछली सीट पर लिटाकर उसने बहुत तेज़ रफ्तारी से गाड़ी दौड़ाई थी। उस रफ्तार से उसने अपनी ज़िंदगी में कभी गाड़ी नहीं चलाई थी। गाड़ी की पिछली सीट पर वो समन का सर अपनी गोद में रखकर बैठी थी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे।
आप गाड़ी तेज़ क्यों नहीं चला रहे? वो रोते हुए चिल्ला रही थी। समन, आंखें खोलो, प्लीज़। वो उसकी बंद आंखों को खोलने की कोशिश कर रही थी। ये आंखें क्यों नहीं खोल रही इर्तज़ा भाई? इससे कहीं ये आंखें खोले। वो अपने हवास खो रही थी। समन, प्लीज़ आंखें खोलो। देखो, अभी हमें मास की सालगिरह का फंक्शन करना है। घर पर मेहमान आना शुरू हो गए होंगे। उसका हाथ समन के सीने पर बिल्कुल दिल के मकाम पर रखा था। उसे वहाँ खामोशी का एहसास क्यों हुआ था? घबरा कर उसने अपना हाथ वहाँ से हटा लिया। ये कुछ बोलती क्यों नहीं है? उसने अपने खून में भीगे हाथों को खौफजदा नज़रों से देखा। उसकी गोद में सर रखे वो बिल्कुल खामोश थी। आंखें बंद किए जैसे अब कभी कुछ नहीं बोलेगी। So listeners, this was the end of the Bin Roye Ansoo episode number six. इंशाअल्लाह जल्द मिलते हैं एपिसोड नंबर सेवन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।